हलो आज बनाने अपन इस्पेशल नाइलोन खमन इसके लिए नाप भुजरुरी है वो प्रापर नाप लेंगे तो बहुत बढ़िया बनने वाला है तो यह आपन एक कप पानी ले रहे हैं और यह थोड़ा से उपर ले लिए करीब दो जूटी जम मच फिर लगेगा तो मिला इसमें तीन चमच शक्कर गिला रहे हैं यह वाली अपनी यह वाली स्पून लिए अपनी छोटी चमच निम्बो के फूल टाटरी जो भी बोलते हो वो इसमें मिक्स करते हैं और साथ में अपर एक स्पून भरके तेल डाल रहे हैं तेल की स्पून थोड़ी से बड़ी है अपनी खाने वाली स्पून का दो स्पून समय सकते हैं अब आपने सब विसकर से अच्छे आप देगे जब तक शक्कर और नीबू के फूल टाटरी अच्छे से बैक्स की हो जाता इसको मैं फेटती हो अधिया अपने सब मिक्स कले पानी थोड़ा सा वाइट वाइड दिखना चाहिए तेल पानी शक्कर और मिक्स किया और उसी कब से दो कप बैसन लेंगे यह एक हो दबा की नहीं लेना है हलके से बिलकुल आज़ाइब करके लेना है कि यह दो कब बैसन ले रहा है इस में हल्दी बिलकुल नहीं डालना है और यह मैं डाल रही हूं टेस के हिसाब से नमक बहुत सिंपल रेसिपी यह और बहुत इजी तरीके से बन जाएगा यह पिल्कुल इस पंच आएगा अब इसकोपबानी को अच्छा से पटना यह यह न तो ज्यादा पतला होना चाहिए और जादा गाड़ा होना चाहिए इसका रेशिव अगर आपने सही लिया है तो बिल्कुल बढ़िया बनेगा आप इसको चल्ली से बैसिंड डालने के पहले इसको चल्ली से छान भी सकते हैं पर मैं विस्कर से मिला रही हूं न तो बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो रहा है एक भी गुटलिया नहीं बन रही है इसको अच्छे से फेटना है और इधर गेज पर मैं एक तपेली भी एक किलाज पानी रखा है करते हैं मुद्हकंर दें दाले के सी माच पर चालू कर लہकुव और दस मिनिट बैसन की मिन के शाय कि आखु़के माथ फेटें इसमें अच्छे से आई ग्रीस करके त्यार कर लेते हैं अपने को थोड़ा सा उचा उठावा बढ़न चाहिए त्यार के लिए अधर इस्टीमा चला दिया है अब आगी की प्रोसेस करते हैं अब यह मैं खाने वाला सोडा ले रही हूं चोथा इस्पून डाल रहे हैं और इसको अच्छे से फेटते हैं दो मीट्र अच्छे से फेटने के बाद में एक दम आपका फूलने लगेगा और बेटर ऐसा होना चाहिए इस टाइप का फेट लिए और इसको मैं ट्रांसफर कर अपने जिसमें बनाना है अपने को अधर स्टीमर के आज भी तेज कर दिये कि स्टी अच्छे से तयार हो जाए आगा यह मैंने तयार कर लिया इसको रख देते हैं स्टीपर पर अधि पानी मेरा इसमे बॉल हो रहे है पानी जादा नहीं डाले बना बश जाएगा इसको अधिकन रखना है जिससे बिल्कुल भी पानी की भाब बाहर नहीं आ है तो इसको 25 मिट बाद खोलेंगे अपन और गेस की आज मीडियम टू है है बहुत तेज भी नहीं है मीडियम से थोड़ी तेज है 25 मिट बार देखना है यह 25 मिट हो गए है और इसको खोल के देखते औ अपना चाप को फिले निकल रहा है मतलब यह गया है अब को स्कुल निकल लेते हैं एक दूसरी प्लेट पर शुट anál ह lazım यह देखो किते अच्छे से निकला मैंने वह छोटा कप लिया था वागी इसका स्पंज देखो एक दम पढ़िया जालीदार अब इसका आपन छोग तयार करते हैं इसको वापिस में डाल रही हूं कि अब इसका बीस काटींगे अपन पहले और फिर चोप करेंगे तटापेन रखा है तो हो तो यह रख रहे हुद थोड़ा सा पन डाल रहे है इसमें ते ल इन में आपन थोड़ा थोगाई तो अब गेस के आज कड़ते हैं फूल ही डाल रहे हिंग्या पूर ये डाल रहे हैं पन हींग तो सिंपल रेसिपिटे पना रहे हैं कुझे पीका निकालना से में इच्वाद में डालेंगे ये करी पत्ता डालें खोड़े से ही इसे मेरे पास में जब पाने डाले ना सब गेज के आध बिल्कुल श्लो हनाती वना तेल से पानी डाला है और इसमें अपन डाल रहे हैं जो चंबर श्रक्तर आप जितना मेठा खाते हैं उसे साबसें आपे थोड़ा सा मीठा ज्यादा पसंदें इसलिए जाल रहे हैं थोड़ी सी ज्यादा और है लिकासा नमक नमक अलेटी अपने डाल रखा है इसलिए थोड़ा सा ही डालेंगे आप अब इस पानी को अच्छे से उबल जान देते हैं शकर मिले अपतर इसमें भी एक चुटकी खटाई की थोड़ इसी निम्बू के फुल रख एक चुटकी से भी गम तो आप फ्लेवर और उड़ जाएगा इसका शकर करने देते हैं इसको अपर थोड़े सी फीके निकालना ह यह एक प्लेट में मैंने स्पंजी अपने खंबन निकाल लिया है और इसमें अपने थोड़ा सा बघार डाल यते हैं इसमें मिर्च निमिर्च नि डाली है пош जो मैंने तीन से चार हरी मिश्ली है वो इसमें काटके और इसको दो मिट के लिए उबनने देते हैं यह एक मिट अच्छे से उबन गया है जिसमें मिट्ची का फ्लेवर इसमें आ गया है और यह अपन डाल गया अब इसमें अपना पूरा वो तड़का अपने खमन रेडी है इसमें कभी भी गरम गरम मनी डालना है ठंडे में ही डालना है वनना वह पानी छोड़ देंगे और यह ऊपर से अपन डाल रहे हैं हरा धनिया इधर ये मेरे फीके खमन बन गए हैं और इधर ये मिर्ची वाले चटपटे खमन बनके तयार हैं आपको मेरी रेसिपी पसंदाने तो प्रिस लाइक और सब्क्राइब बहुत सिंपल रेसिपी जरूर ट्रै करें